हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही है आप सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया। Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से खूबसूरत से चैनल में JR Tutorials में। सो, जैसा कि आप लोग ने बोला था कि सर हमको laws of motion, laws of motion चाहिए, तो लास्ट लेक्चर में हम लोग ने इलेक्ट्रिसिटी खत्म कर दिया था और ये लेक्चर से आज के दिन से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा topic which is nothing but laws of motion. Okay, देखो अब एक चीज पहले मैं क्लियर कर देता हूं कि जैसे तुम लोग बोलते हो कि सर law of motion पे वीडियो बनाओ, थर्मल प्रॉपर्टीज पे वीडियो बनाओ, सर मैग्नेटिज्म पे वीडियो बनाओ। Okay, so it is very difficult to fulfil the demand of all of you. Okay, तो ये मेरे लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है कि लाइक मैंने तुमको बताया कि मुझे यहाँ पे अभी मैं ऑनलाइन मतलब लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रिकॉर्ड करने के बाद वापस मुझे लेक्चर लेना पड़ता है। ओके, अभी मेरा वापस यहाँ से दो बजे से लेक्चर है, दो से पांच लेक्चर रहेगा कंटिन्यूअस। ओके, फिर five thirty to eight thirty lecture रहता है। ओके, मतलब लगभग मैं साढ़े आठ नौ, कभी कभी तो साढ़े नौ बज जाते हैं रात के, तब तक मैं लेक्चर लेता रहता हूँ। Okay, so it is very difficult for me to manage. तो ऐसा नहीं है कि नहीं आने वाला या फिर ऐसा नहीं है कि मैं आके तुम्हारे सामने अपना दुख गा रहा हूं, नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस ये चीज बता रहा हूं कि थोड़ा पेशेंस रखो, डेफिनेटली तुमको सारी चीजें मिलेंगी। ओके, मेरे एंड से मैं बहुत ज्यादा ट्राई कर रहा हूं। ओके, तुम्हारा फर्ज क्या बनता है कि तुम्हारे एंड से भी ट्राई करो, तुम लोग भी बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स लाओ, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ो और थोड़ा सा प्यार दिखाने के लिए वीडियो को लाइक कर सकते हो और लोगों को बताओ कि लाइक हाँ हमारे पास सारे के सारे कंटेंट अवेलेबल हैं। ओके, और अगर तुमको कुछ डिस्कशन है तो ऑब्वियसली मैंने तुमको दिया हुआ इंस्टाग्राम आईडी, और ऐसा नहीं है कि मैं रिप्लाई नहीं करता। ओके, मैं मोस्टली जनरली सबको रिप्लाई करता हूं, सारी डाउट या फिर डिस्कशन हम लोग करते हैं वहां पे, तो ऐसा नहीं है, बस हाँ थोड़ा सा पेशेंस रखो, सारा चीज कंप्लीट होगा तुम लोग का। ओके, चलो, सो बुक और पेन उठा लो, खाने पीने का सामान उठा लो, जो उठाना उठा लो। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले बहुत बेहतरीन topic which is nothing but Newton's law of, laws of motion, जहां पे हम लोग बात करने वाले हैं न्यूटन्स लॉ की। तो यहाँ पे हम लोग सारी चीजें बात करने वाले हैं। अगर तुम लोग एनसीईआरटी पोर्शन देखो ना, तो एनसीईआरटी में एक्चुअली ये दो टॉपिक है, न्यूटन्स लॉ अलग है, वर्क एनर्जी पावर अलग है, बट यहाँ पे हमको ये दोनों टॉपिक को कंबाइन करके law of motion में ही डाल दिया। ओके, चलो तो कहानी स्टार्ट करते हैं law of motion की। लेक्चर नंबर वन की बात करेंगे। तो अगर मोशन की बात आती है ना, तो तीन नाम बहुत बेहतरीन तरीके से आते हैं और वो तीनों नाम तुम्हारे सामने रखे हुए हैं, that is Aristotle, okay, इनका नाम प्रोनाउंस नहीं कर पाता हूं मैं, सॉरी थोड़ा सा। ओके, नेक्स्ट गैलीलियो सर और नेक्स्ट न्यूटन सर। ओके, अब ये तीनों ये तीनों ये तीनों की कहानी स्टार्ट होती है। ये ग्रीक के बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, यस नो, ग्रीस टाइम पे जब एथेंस ये सब थे, तो वहां पे कहानी थी। उन्होंने क्या बोला था, उन्होंने बोला था भाई an external force is required to keep a body in a uniform motion. अगर किसी बॉडी को यूनिफॉर्म मोशन में रखना है तो उसको एक एक्सटर्नल फोर्स देना पड़ेगा। मतलब जब मान लो कि एक मार्कर है, ये मार्कर को अगर मेरे को चलाना है तो ऑब्वियसली मेरे को इसको फोर्स देना पड़ेगा। ओके, ये एक ऑब्जर्वेशन था। ओके, ये देख के समझ में आ रहा था लोगों को उस टाइम पे।
बट बाद में उसी चीज को अपडेट किया गैलीलियो ने। गैलीलियो ने और चीजें अपडेट की, उन्होंने बोला कि भाई all body stops moving because of some external force like air drag, resistance, friction. Okay, ऐसे बहुत सारे रेजिस्टिव फोर्स हैं जो क्या करते हैं, मोशन को अपोज करते हैं। तो इनडायरेक्टली हमको उसको ओवरकम करना है। अब उसको ओवरकम करना है तो मेरे को एक कांस्टेंट फोर्स रेगुलर बेसिस पे देना पड़ेगा। मतलब मान लो कि अगर इस, आ, इस रिमोट को मेरे को चलाना है तो इस रिमोट को चलाने के लिए मेरे को कंटिन्यूअस फोर्स देना पड़ेगा। अगर एक फोर्स देकर छोड़ दूं तो रुक जाएगा, तो अगर इसको कंटिन्यूअस चलाना है तो कंटिन्यूअस फोर्स देना पड़ेगा, कंटिन्यूअस फोर्स देना पड़ेगा। और इसी दोनों चीज को लेते हुए न्यूटन ने क्या किया, न्यूटन ने अपनी कहानी दी, अपना एक तीन बेहतरीन लॉ दिया, ओके, जो कि आज हम लोग पढ़ते हैं और बहुत बेहतरीन लॉ है। ओके, तो तीनों लॉ एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे। So the next topic is nothing but a Newton's law of motion. Okay, तो तीन लॉ है, तुमको ऑलरेडी पता है, तुम लोगों ने ऑलरेडी बचपन में पढ़ा हुआ है, ऑलरेडी तुम्हारे दिमाग में रटा हुआ है, तो मैं इसका स्टेटमेंट ये सब नहीं देने वाला हूं। हम लोग बात करेंगे और कंसेप्चुअल और डीप नॉलेज की। तो सबसे पहले लॉ की बात करें तो सबसे पहले लॉ की कहानी क्या है, देखो जरा भाई। फर्स्ट लॉ क्या है? First law is also called as law of inertia. क्या ही होता है first law? Law of inertia. Inertia की कहानी है ये। ये क्या बोलता है? ये बोलता है भाई अगर एक बॉडी रेस्ट पे है तो वो किस पे रहेगा? रेस्ट पे ही रहेगा। अगर एक बॉडी चल रहा है तो वो क्या करेगा? चलता ही रहेगा। ओके, अनटिल एंड अनलेस उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं होता, याद रखना। ओके, मान लो कि अगर मैं किसी, अ, पेन को फेंकूं तो अगर फेंकूँगा तो वो चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा। बट क्या हो रहा है, उसके ऊपर एयर ड्रैग लग रहा है अपोजिट डायरेक्शन में। अब अपोजिट डायरेक्शन में उसके ऊपर एयर ड्रैग लग रहा है तो धीरे धीरे क्या होगा भाई, उसकी वेलोसिटी कम होगी, एनर्जी लॉस होगा और वो नीचे गिर जाएगा। यस और नो? अगर मान लो कि वहाँ पे कोई एयर ड्रैग नहीं है, अगर कोई उसको रोकने वाला फोर्स नहीं है तो ये कभी रुकेगा ही नहीं ना भाई, ये कभी नहीं रुकेगा। बात समझ आ रही कि नहीं समझ आ रही है? वो चलता ही रहेगा। तो वही कहानी है, a body is said to be in rest और in a straight line motion until and unless an unbalanced, ये इंपॉर्टेंट है, अनबैलेंस्ड फोर्स अप्लाई ऑन इट। कहानी समझ में आ रहा है? This is nothing but a first law which is called as law of inertia. Okay, अब व्हाट इज इनर्शिया? भाई इनर्शिया क्या है? एक टेंडेंसी है बॉडी को रेस्ट से मोशन में लेके जाने का और मोशन से रेस्ट पे लेके आने का। देखो मान लो कि अगर कोई, मान लो ये खाली बॉटल है, ये खाली बॉटल को गिराना है तो फटाक से गिर जाएगा, ये मोशन कन्वर्जन फटाक से हो जाएगा कि भाई रेस्ट पे था फिर गिर के मोशन में आ गया। ओके, तो अब क्या हो जाएगा देखो जरा, अब अगर यही बॉटल को भर दूँ, अब इसी बॉटल को भर दूँ, अब अगर बॉटल को भर दूँगा तो ऑब्वियसली है कि इसका जो मास है वो बढ़ जाएगा। अब मेरे को इसका स्टेट चेंज करने में प्रॉब्लम आएगा, ये सुनो। तो वो जो स्टेट चेंज करते टाइम जो, अ, टेंडेंसी है रेजिस्टिव की, that is called inertia, that is called inertia. Generally इसको मास से रिलेट किया जाता है। अगर मास ज्यादा होगा तो इनर्शिया ज्यादा होगा, अगर मास कम होगा तो इनर्शिया ऑब्वियसली कम होगा। ओके, क्लियर बात समझ आ गई? This is nothing but a first law, this is nothing but a first law. और फर्स्ट लॉ वैलिड कहां पे है? फर्स्ट लॉ वैलिड है सिर्फ इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में। ओके, ये याद रखना। क्या होता है इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, क्या होता है non inertial frame of reference, देखेंगे इसके बाद वाले टॉपिक में देखेंगे, टेंशन मत लो। समझ में आया फर्स्ट लॉ क्या होता है?
ओके, हाँ, again I am not giving you the statement. Okay, तुम लोग नाइन्थ में पढ़े हो, टेंथ में पढ़े हो, जाओ मेहनत करो, स्टेटमेंट निकालो। मैंने बोला भी है स्टेटमेंट क्या है भाई, क्या है, uh, फर्स्ट लॉ का statement, a body said to be in a rest और in a straight line motion until and unless an external unbalanced force applied on it. अभी तक तो रट जाना चाहिए यार तुम लोग को। नेक्स्ट कहानी क्या है भाई, सेकंड लॉ क्या है, that is law of momentum बोलते हैं उसको। तो सेकंड लॉ क्या बोलता है, सेकंड लॉ बोलता है कि अगर किसी भी बॉडी का मोमेंटम चेंज करना है तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, उसके ऊपर एक कंटिन्यूअस फोर्स देना पड़ेगा, मतलब इनडायरेक्टली। ओके, बहुत लोगों को लगता है कि लॉज ऑफ मोशन बोला, सेकंड लॉ बोला तो F is equal to M A, ना ना ना, F is equal to M A is not second law. एक चीज ध्यान लो, ओके, ये उसका एप्लीकेशन है। ओके, लास्ट में सॉल्व करके हम लोग यही निकालेंगे, बट ये उसका एप्लीकेशन है। एक्चुअल में लॉ क्या है, एक्चुअल में लॉ ये है, that is dp by dt directly proportional to F. Okay, मतलब the rate of change of momentum is directly proportional to the force, the rate of change of momentum is directly proportional to the force. अब अगेन प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाना है तो एक कांस्टेंट लगाना पड़ेगा, और यहां पे जो कांस्टेंट होता है that is nothing but k। Okay, and k is nothing but just a proportionality constant, where k is proportionality constant. Clear बात समझ में आ रही है एवरीवन? ओके, बहुत बढ़िया। यहां पे देखो, क्लियर समझ में आया? ओके, अब ये आया कहां से, ये है क्या कहानी, यहां पे डिराइव कैसे होता है, F is equal to M A कहां आता है, सारा चीज देखने वाले हैं यहाँ पे। स्टेटमेंट क्या है पहले वो देख लो। स्टेटमेंट क्या बोलता है भाई, the rate of change of momentum, मतलब मोमेंटम का चेंज विथ रेस्पेक्ट टू समय is directly proportional to the force. अब मान लो कि अगर तुमको किसी भी, अ, मोमेंटम चेंज हो रहा है मतलब वेलोसिटी चेंज हो रहा है। अब अगर किसी भी गाड़ी का वेलोसिटी बढ़ाना है मतलब एक्सटर्नल फोर्स बढ़ाना पड़ेगा, यस और नो। अब अगर किसी भी वेलोसिटी का गाड़ी का मतलब स्पीड कम करना है तो क्या करना पड़ेगा भाई, एक्सटर्नल फोर्स कम करना पड़ेगा, और मतलब इनडायरेक्टली अपोजिट डायरेक्शन में एक्सटर्नल फोर्स देना पड़ेगा, हाँ या ना। तो अगर तुमको मोमेंटम चेंज करना है तो कहीं ना कहीं फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, और वही है तुम्हारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी, यस और नो। अब अगर हम लोग देखने जाएं तो अब यहां से कहानी F is equal to M A कहां आता है भाई, यहां से मोमेंटम मिलता है। मोमेंटम मेरे को पता है कि यहां पे क्या ही होगा, P2 minus P1, भाई चेंज मतलब क्या, P2 minus P1 divide by time, divide by क्या, टाइम is equals to F, हाँ है ना, इज इक्वल्स टू F। बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही एवरीवन? अब what is P2, P2 पे ध्यान दो, P2 है क्या, P2 है तुम्हारा मास इनटू फाइनल वेलोसिटी। P1 क्या है तुम्हारा, मास इनटू इनिशियल वेलोसिटी। भाई यही होता है ना, मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम को हम लोग डिफाइन करते हैं product of mass and velocity. तो यहां पे देखो mv minus mu whole divide by time is equals to F, is equals to F। अब यहां पे अगर देखोगे तो मास कॉमन आ जाएगा, मास कॉमन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, v minus u by t is equals to F, but what is V minus U by T? That is nothing but acceleration. देखो change of velocity with respect to time, change of velocity with respect to time क्या ही होता है, दैट इज एक्सेलरेशन। तो यहां पे आ जाता है ma is equals to F, और I can say that F is equals to ma। तो ये एक्चुअल में सेकंड लॉ की कहानी है। अब बहुत लोग पूछेंगे सर के कहां चला गया, तो के का वैल्यू वन होता है, एक्सपेरिमेंटली फाइंड किया गया ये। ओके, तो के का वैल्यू क्या होता है, वन होता है। क्लियर बात समझ में आ गई? तो ये इसका एप्लीकेशन है, but second law is this, by rate of change of momentum is directly proportional to F. Clear, समझ में आया? ओके, चलो नेक्स्ट थर्ड लॉ की बात करेंगे हम लोग। अब मैं थर्ड लॉ नहीं बताने वाला, थर्ड लॉ नहीं बताने वाला, रिएक्शन एक्शन रिएक्शन लॉ बोला जाता है इसको, तो ये मैं नहीं बताने वाला, ये तुम लोग बताओगे, तुम लोग कमेंट करके बताओगे what is what is the Newton's third law, क्योंकि ये बच्चा बच्चा जानता है भाई न्यूटन्स थर्ड लॉ क्या होता है, एक्शन रिएक्शन फोर्सेस है। ये तुम लोग मेरे को कमेंट करके बताओगे, मेरे को कमेंट में सब लोग का कमेंट आना चाहिए what is the Newton's third law, मैं नहीं बताने वाला। ओके, और बहुत इंपॉर्टेंट है थर्ड लॉ। ओके क्लियर, लेकिन मेरे को बताना ही पड़ेगा ऑब्वियसली, मेरे को इसका एप्लीकेशन बताना है, मेरे को इसका बेसिक समझाना है, तो मेरे को बताना पड़ेगा। बट मेरे बोलने से पहले वीडियो पॉज करो, पहले कमेंट करो, ओके, उसके बाद आगे वीडियो देखना चालू करो। सो एक्शन रिएक्शन फोर्सेस तुमको पता है भाई, okay, it's say that every action there is equal and opposite reaction. मतलब अगर मैं इस वॉल पे मारूंगा तो एट द सेम टाइम ये जो वॉल है, ये वॉल मतलब मेरा हाथ जो है, ये भी मेरे इस हाथ को मारेगा। मतलब क्या हो रहा है कि जैसे ही मैं एक्शन दे रहा हूं there is a reaction. Okay, action force का रिएक्शन फोर्स मिल रहा है। ओके, अब एक चीज हमेशा याद रखना, ये जो एक्शन और रिएक्शन फोर्स है ना, ये हमेशा दोनों अलग अलग बॉडी पे लगते हैं। मतलब मान लो कि अगर दो बॉडी है, ये बॉडी वन है और ये बॉडी टू है। अब बॉडी वन बॉडी टू पे फोर्स लगाएगा वन, तो बॉडी टू फोर्स लगाएगा एफ टू। मतलब एक्शन फोर्स और रिएक्शन फोर्स दोनों अलग अलग बॉडी पे लगेंगे। ऐसा नहीं है कि कभी दोनों एक्शन और रिएक्शन फोर्स एक सिंगल बॉडी पे लग जाए, ना ना ना, ये एक्शन फोर्स इसके ऊपर लगा रहा है तो ये बॉडी रिएक्शन फोर्स मेरे हाथ पे लगा रही है, तो ये दोनों अलग अलग बॉडी पे लगेंगे। ये चीज का ध्यान देना, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी स्टेटमेंट तो सबको रटा हुआ है, every action there is equal and opposite reaction. जैसे मान लो कि मैं जंप कर रहा हूं, अब मैं जंप कर रहा हूं तो वो जंप करने के लिए भाई मैं फोर्स लगा रहा हूं किस पे, जमीन पे, तो एट द सेम टाइम जमीन भी मुझ पे फोर्स लगा रहा है। Okay, this is the application of third law. Rocket launching, yes और नो, भाई रॉकेट जो लॉन्च हो रहा है वो भी थर्ड लॉ से हो रहा है। अब वो नीचे दबाव बहुत फोर्स में क्या कर रहा है, नीचे आग छोड़ रहा है, दैट आग की वजह से उसको एक थ्रस्ट मिल रहा है, वो ऊपर जा रहा है, यस और नो, तो वो एक्शन रिएक्शन की वजह से ही हो रहा है वो सारी कहानी। क्लियर बात समझ में आई? बहुत इजी कहानी है, ये सबको पता है। क्लियर समझ में आया न्यूटन के तीनों लॉ, तीनों कहानी समझ में आई? चलो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे the inertial frame of reference and the non inertial frame of reference. Newton's law का सबसे बेहतरीन कंसेप्ट और सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, अगर ये समझ गए तो कहानी बहुत सिंपल रहेगी। ओके, अगर यहां पे कंफ्यूजन रहा तो बहुत आ, बोलते हैं ना आ, समझने में कंफ्यूजन होगा आगे। तो भाई देखो फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है कि भाई ऑब्वियसली मेरे को कुछ विथ रेस्पेक्ट टू लेना पड़ेगा। अगर किसी चीज को पढ़ना है, किसी चीज को समझना है तो किसी रेफरेंस से समझना पड़ेगा, है ना। अगर किसी रेफरेंस से नहीं समझूंगा तो ऑब्वियसली पॉसिबल नहीं है। जैसे अगर हम लोग बात करें वेलोसिटी, तो वेलोसिटी इज नॉट एब्सोल्यूट। भाई कहीं पे भी वेलोसिटी एब्सोल्यूट नहीं है, every velocity is the relative. अब रिलेटिव है मतलब किसी के रिलेशन से है ना। अब अगर गाड़ी चल रहा है, अब मेरे को लग रहा है कि भाई मैं मैं रुका हुआ हूं, नहीं नहीं, हम दोनों अर्थ पे हैं और दोनों सेम मूव कर रहे हैं, इसलिए हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि मैं रेस्ट पे हूं, बट एक्चुअल में दोनों रेस्ट पे नहीं है ना। बात समझ में आ रहा है? ना ही अर्थ रेस्ट पे है, ना ही सन रेस्ट पे है, तो सब चीज मूव हो रहा है। तो जो वेलोसिटी होती है वो रिलेटिव होती है। तो अगर उसको समझना है तो कहीं ना कहीं फ्रेम ऑफ रेफरेंस को समझना पड़ेगा, किसी चीज को रेफरेंस लेना पड़ेगा। और फ्रेम ऑफ रेफरेंस दो तरह के होते हैं, एक होता है इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, एक होता है non inertial frame of reference. What is inertial frame of reference? भाई इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है? जहां पे तुम्हारा न्यूटन्स लॉ क्या होता है, बहुत बेहतरीन काम करता है। Inertial frame of reference, inertial frame of reference में क्या होता है, तुम्हारा न्यूटन लॉ बहुत अच्छे से काम करता है। क्यों अच्छे से काम करता है, उसके पीछे कारण क्या है? कारण यह है कि भाई जो ऑब्जर्वर है उसका जो एक्सेलरेशन है वो इक्वल्स टू जीरो होता है। ओके, जो ऑब्जर्वर होता है उसका जो एक्सेलरेशन होता है, जैसे मैं मैं यहां पे खड़ा हूं, मेरे सामने से गाड़ी जा रहा है, तो एज अ ऑब्जर्वर मैं रेस्ट पे हूं, तो मेरा जो एक्सेलरेशन है दैट इज जीरो। अब जरूरी नहीं कि रेस्ट हो, वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी भी हो सकता है, क्योंकि यूनिफॉर्म वेलोसिटी में भी एक्सेलरेशन जीरो होता है। तो वो चीज ध्यान देना कि जरूरी नहीं कि बॉडी रेस्ट पे भी हो, अगर बॉडी यूनिफॉर्म वेलोसिटी पे भी हो तो भी वो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होगा, याद रखना। यहां पे न्यूटन्स लॉ वैलिड है, सारा चीज कंसेप्ट सही है। Non inertial frame of reference में क्या हो जाता है भाई, जो ऑब्जर्वर होता है, ऑब्जर्वर का जो एक्सेलरेशन होता है वो नॉट इक्वल्स टू जीरो होता है, मतलब वो मूव कर रहा होगा, उसके ऊपर कुछ तो एक्सेलरेशन लग रहा होगा। यस नो, जैसे लिफ्ट की कहानी है, अब तुम दो दोस्त लिफ्ट में जा रहे हो, यस नो, भाई तुम अगर अपने दोस्त को पढ़ रहे हो, तुम्हारा दोस्त मान लो कि ऐसा बॉल फेंक रहा है, ऐसा बॉल फेंक रहा है, ओके, वो टप्पा टप्पा खेल रहा है बॉल के साथ। अब अगर तुम उस बॉल को ऑब्जर्व करोगे तो तुम ऑब्जर्व कर रहे हो जो लिफ्ट के अंदर तुम मूव हो रहे हो, मतलब तुम भी मूव हो रहे हो, तो तुम्हारा एक्सेलरेशन भी जीरो नहीं है। तो वो जो तुम्हारा हो जाएगा ना, वहां पे हो जाएगा non inertial frame of reference. और जैसे ही मैं बात करता हूं non inertial frame of reference की, एक कहानी आ जाती है, that is called pseudo force. मतलब अगर कहीं पे भी मुझको non inertial frame of reference को समझना है तो मेरे को सूडो फोर्स समझना पड़ेगा, सूडो फोर्स का कंसेप्ट समझना पड़ेगा। भाई सूडो फोर्स क्या होता है? नथिंग बट ओके, जिस डायरेक्शन में तुम्हारा एक्सेलरेशन लग रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक एक्सेलरेशन लगा दो, कहानी खत्म। बस बहुत बेहतरीन तरीके से समझ जाएगा। मान लो कि तुम्हारा लिफ्ट नीचे जा रहा है, यस और नो? और मान लो कि तुम जंप कर रहे हो उस लिफ्ट के अंदर, अब तुम्हारे ऊपर कहां पे एक्सेलरेशन लगेगा? ऊपर। This is called pseudo force. इसकी वजह से जो ये एक्सेलरेशन की वजह से जो आएगा ना, that is called pseudo force. मतलब यहां पे जो एमए निकलेगा, ये एमए को हम लोग क्या बोलेंगे? सूडो फोर्स। मतलब जिसका कोई सोर्स प्रेजेंट नहीं है, जिस, जिस फोर्स का कोई सोर्स प्रेजेंट नहीं है, बाकी सारे फोर्स होते हैं उसका सोर्स प्रेजेंट होता है। जैसे इस बॉटल को मैं धक्का दे रहा हूं तो मेरा हाथ इसका सोर्स है ना, इसका सोर्स प्रेजेंट है। बस लिफ्ट के अंदर आ, हम लोग गाड़ी में देखो, गाड़ी अगर लेफ्ट टर्न ले रही है तो हम लोग राइट साइड जाते हैं ना, उसका कोई सोर्स, मेरे को कोई धक्का दे रहा है क्या? नहीं, उसका सोर्स है, उसको हम लोग बोलते हैं ना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो centrifugal force is nothing but a pseudo force. Okay, तो अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, सूडो फोर्स है, तो हम लोग क्या करते हैं भाई, सेंट्रीपिटल के अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगा देते हैं, which is nothing but MV square by R. अब ये जो कंसेप्ट है ये ट्वेल्थ में तुमको है सर्कुलर मोशन में, वहां पे अच्छे से समझ में आएगा। बस तुमको इतना याद रखना है कि भाई जिस डायरेक्शन में तुम्हारा एक्सेलरेशन है उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक एक्सेलरेशन लगा दो, उसकी वजह से जो फोर्स प्रोड्यूस होगा वो तुम्हारे बॉडी पे लगेगा। क्लियर? बात समझ में आ रही है? Non inertial frame of reference में क्या होता है भाई, जो ऑब्जर्वर होता है उसका जो आ, ये होता है एक्सेलरेशन होता है वो जीरो नहीं होता। क्लियर? चलो बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो नेक्स्ट है तुम्हारा types of fundamental forces. Okay, types of fundamental forces. भाई हमारे पास नेचर ने हमको चार फोर्सेस दिए हैं, चार फंडामेंटल फोर्सेस दिए हैं। अब पहला चीज बता दूं, चारों के ऊपर चैप्टर है, ये एक टॉपिक नहीं है, तो ये मत खुश हो जाना कि सर एक टॉपिक है, ना ना ना, चारों के चारों चैप्टर है। ये तुम्हारा नेक्स्ट चैप्टर होने वाला है which is nothing but gravitational, ये तुम्हारा ट्वेल्थ में चैप्टर है, ये तुम्हारा ट्वेल्थ में चैप्टर है, ये तुम्हारा ट्वेल्थ में चैप्टर है, तो सारा का सारा चैप्टर है। बस यहां पे फोर्सेस के बारे में थोड़ा डिस्कशन करना है, इसलिए हम लोग थोड़ा सा बेसिक चीजें इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं, नहीं तो ये पूरा का पूरा कंप्लीट चैप्टर है। ओके चलो, तो अगर हम लोग बात करें फंडामेंटल फोर्सेस, तो फंडामेंटल फोर्सेस भाई जो नेचर ने फोर्स हमको दिया है, जो नेचुरली प्रेजेंट है। ओके, तो सबसे बेसिक फोर्स है that is called gravitational force, that is called gravitational force, और बहुत इंपॉर्टेंट फोर्स है ये। ओके कंटिन्यूअस बोल बोल के गला सूख जाता है पूरा। ओके हाँ, गला बैठ गया ना। चलो, तो पहला फोर्स है जो that is a gravitational force. Gravitational force की कहानी तुम लोगों ने ऑलरेडी नाइन्थ या टेंथ में पढ़ी हुई है। भाई दो मैसिव बॉडी होते हैं, उनके बीच में क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। अब जनरली नहीं कि वो मैसिव रहे तो ही हो, छोटे बॉडी रहेंगे तो भी होगा, बट उनके बीच में जो फोर्स होगा वो निग्लिजिबल होगा। और ये सबसे वीकेस्ट फोर्स है, ये सबसे वीकेस्ट फोर्स है। न्यूटन्स लॉ अगर पढ़ा होगा तो सेम कहानी होगा, F is equals to G M one M two by R square. ये फॉर्मूला याद होगा सबको, यस और नो? अब ये फॉर्मूला बहुत डिटेल में पढ़ना है तुमको, ऐसा खुश मत हो जाओ कि सर यही एक फॉर्मूला देखना है क्या, ना ना ना, ये पूरा पूरा चैप्टर है। तो वहां पे हम लोग अच्छे से डिस्कशन करेंगे कि भाई क्या होता है ग्रेविटेशनल फोर्स, क्या होता है एस्केप वेलोसिटी, क्या होता है क्रिटिकल वेलोसिटी, बहुत सारी चीजें डिस्कस करेंगे वहां पे। ओके, यहां पे फिलहाल हमको समझ लो कि भाई ये सबसे वीकेस्ट फोर्स है अमोंग फोर, ये चारों में से सबसे वीकेस्ट फोर्स है। और ये तभी ऑब्जर्वर है कि जब मैसिव बॉडी हो, मैसिव बोले तो भाई मास बहुत बड़ा हो, जैसे सन का, अर्थ का, मून का, जुपिटर का, तब तुम लोग ऑब्जर्व कर सकते हो। अगर मान लो ये मार्कर के लिए देखने जाऊं तो ये मार्कर और ये आ, मार्कर, मार्कर मतलब आ, पेन है ये, हम आपके साथ मैंने बताया ना ऑफलाइन पढ़ाता हूं तो वहां पे ज्यादा मार्कर यूज करता हूं, इसलिए मार्कर निकल रहा है, तो मार्कर ही बोल लेते हैं। दोनों मार्कर है। अब दोनों के मार्कर के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, बट वो तुमको दिखेगा नहीं क्योंकि दोनों का मास बहुत छोटा है, दोनों का मास बहुत छोटा है ऐसा। तो अगर बहुत बड़ा मास होगा तो ही वो तुम लोग को दिखेगा, फील होगा। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स क्या है भाई? ये दो फोर्स का कॉम्बिनेशन है, दैट इलेक्ट्रो बोले तो इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक बोले तो मैग्नेटिक। यस नो, बहुत पहले ऐसा माना गया था कि दोनों अलग अलग फोर्स है, इलेक्ट्रिक अलग है, मैग्नेटिक अलग है, बट बाद में तुम लोग ने पढ़ा रहेगा, अभी तुम लोग टेंथ में पढ़ के आए हो, that is electric effect of magnetic effect of electric current. Yes no, जब करंट फ्लो होता है तो वो मैग्नेटिक इफेक्ट भी देता है, तो ये कॉम्बिनेशन है दोनों का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, ओके, कॉम्बिनेशन है ये। नेक्स्ट किसमें किसमें प्रेजेंट होता है? तो तुम्हारे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ना, तुम्हारा इसमें प्रेजेंट होता है। हम लोग ने देखा था भाई तुम्हारा जो इलेक्ट्रॉन है रिवॉल्व कर रहा है around the nucleus, around the proton, तो because of electromagnetic force, yes और नो। नेक्स्ट है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। देखो न्यूक्लियर फोर्स में दो कहानी आती है, एक आता है स्ट्रॉन्ग की, एक आती है वीक की। स्ट्रॉन्ग की कहानी कहां आती है? स्ट्रॉन्ग की कहानी आती है न्यूक्लियस के अंदर। अब देखो प्रोटॉन है, अगर मैं बात करूं एक हीलियम एटम की, तो हीलियम एटम में तीन प्रोटॉन है और तीनों के तीनों प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज रहते हैं, ये तो पता ही होगा भाई प्रोटॉन क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। अब तीनों के तीनों प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज है, क्या करेंगे, रिपल करेंगे ना, तो रिपल करके वो न्यूक्लियस टूट जाना चाहिए था अभी तक, बट ऐसा हुआ क्या, न्यूक्लियस टूटा है क्या? नहीं, न्यूक्लियस अभी भी बाउंड है। वो किसकी वजह से बाउंड है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की वजह से बाउंड है। ओके, वहां पे एक फोर्स है जो उन तीनों को बांध के रख रहा है। मैं तो ये बात कर रहा हूं लिथियम की, अगर आगे जाओगे तो वहां पे 10-10 15-15 प्रोटॉन रहते हैं एक ही न्यूक्लियस में, तो वो लोग कितना स्ट्रांगली बाउंडेड हैं। ओके, तो वो किसकी वजह से बाउंडेड है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की वजह से। ओके, वीक न्यूक्लियर फोर्स क्या है भाई? वीक न्यूक्लियर फोर्स तुम्हारा डीके में आता है। ओके, जब कभी भी हम लोग डीके पढ़ेंगे ट्वेल्थ में है हमको alpha decay, beta decay, gamma decay, okay, laws of radioactive decay, okay, जो तुम्हारा रेडियो एक्टिव डीके होता है वहां पे काम होता है। मतलब यहाँ पे क्या होता है, जो एलिमेंट uh, होते हैं, जो सैंपल होता है, उस सैंपल में से जो कुछ न्यूक्लियस है वो टूट टूट के बाहर निकलते रहते हैं, डीके होते रहते हैं। ओके, एक तरह का सड़ना, ओके, ऐसा सड़ता नहीं है बट एक तरह का तुम लोग समझ सकते हो, डीके बोले सड़ना, तो उसके जो एलिमेंट्स है वो ब्रेक होते रहते हैं। अब वो जो एलिमेंट्स है जो ब्रेक होकर बाहर निकल रहे हैं भाई, वो वीक न्यूक्लियर फोर्सेस से जुड़े हुए, बात समझ आ रहा है, इसीलिए वो थोड़ा सा बाहर निकल जा रहा है। तो ये सबके बारे में डिटेल में हमको पढ़ना है। जैसे मैंने बताया कि पूरा का पूरा चैप्टर है, तो यहां पे हम लोग उतना ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे और ऑलरेडी उतना ज्यादा डिस्कशन है भी नहीं है। ओके, बट हाँ, बेसिक चीजें तुमको पता होनी चाहिए, उतनी बेसिक चीजें मैंने तुमको बता दी है। बाकी अगर तुमको चीजें देखनी है, पढ़नी है तो तुम लोग नेट पे जाके पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। और हम तो पढ़ने वाले हैं क्योंकि हमारा तो पूरा पूरा चैप्टर है। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का? ओके, सो आज का जो टॉपिक होने वाला था वो इंट्रोडक्शन होने वाला था, इसलिए मैंने सोचा कि ज्यादा वीडियो नहीं बनाते हैं, ज्यादा बड़ा नहीं बनाते हैं। तो क्या करना है तुमको, फटाफट पढ़ाई करना चालू कर देना है। ओके, अगर कुछ डाउट आ रहा है तो कमेंट सेक्शन है। ऑब्वियसली अगर कमेंट सेक्शन में नहीं पूछ पा रहे हो, अगर मैं कमेंट सेक्शन में रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूं तो तुम लोग मेरे को Instagram पे डीएम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, मैंने ईमेल आईडी दिया हुआ है। ओके, चलो, सो अगर वीडियो यहां तक देख ली हो तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है। ओके, शेयर करना है और क्या करना है, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, पक्का। चलो तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.